नमस्ते, मैं हूं अनुपमा और आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूं सेवन बहुत ही सिंपल से tips जो कि काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल हो सकते हैं।
Number one, write down at least one major task for the day, and if you have extra time, write down two more tasks which you generally don't do on daily basis. Mostly ऐसा होता है कि हम लोग जब घर में होते हैं तो हम लोग अगर रात को प्लान करके भी चलते हैं तो सुबह कई बार चेंजेस आ जाते हैं प्लान में, क्योंकि अगर फैमिली बड़ी होती है या बच्चे छोटे होते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ती हैं अकॉर्डिंगली। तो इसलिए सुबह के टाइम में आपको बहुत कुछ आइडिया लग जाता है कि दिन कैसे जाने वाला है। तो आप सुबह जो कुछ ऐसा टास्क बड़ा सा आप लिख लीजिए कि ये चीज़ आपको निपटानी है, इतना भी बड़ा मत लिखिए जो आप नहीं कर सकें। और उसके अलावा अगर आपके पास थोड़ा और ज़्यादा टाइम है तो दो छोटे-छोटे और टास्क, और ज़्यादा मत लिखिए, नहीं तो अगर आप बहुत ज़्यादा लिख लेंगे तो फिर आप उस चीज़ को टालने लगेंगे, क्योंकि आपको लगेगा कि नहीं ये हो नहीं पाएगा, ये तो इम्पॉसिबल है। तो जैसे कि कोई बड़ा टास्क, जैसे कि आ, मैं लिख रही हूँ कि मुझे पूरे हफ्ते के कपड़े आयरन करने हैं आज, उसके बाद थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम है मेरे पास तो दो छोटे-छोटे और टास्क मैं नोट डाउन कर रही हूँ। ये आ, ऐसी चीज़ें हैं जो जनरली हम डेली बेसिस पे नहीं करते हैं सकते हैं। Tip number two, always break big task into smaller ones so that you don't procrastinate. कई बार ऐसा होता है ना कि जब हम बहुत ज़्यादा काम एक साथ देख लेते हैं या कोई काम ऐसा होता है जो हमें टफ लगता है तो फिर हम उस काम से जी चुराने लग जाते हैं, हमें लगता है कि अब ये नहीं होएगा। तो इसलिए उस टास्क को आप छोटे-छोटे उसमें डिवाइड कर लीजिए। जैसे आपको किचन क्लीन करना है लेकिन आपको डिफ़िकल्ट लगता है तो किचन का एक पार्ट आप जितना आपके पास टाइम है उस हिसाब से आप वो डिसाइड कर लीजिए। जैसे मैं किचन का एक टाइल, जो सामने वाला टाइल है वो क्लीन कर रही हूँ, तो उस हिसाब से छोटे-छोटे पार्ट्स में आप डिवाइड कर लेंगे, फिर एक काम ख़त्म हुआ फिर अगले चीज़ पे फिर आप जाएंगे तो फिर आपको इजी लगेगा और जिस हिसाब से आपका टाइम होगा उस हिसाब से आप वो चीज़ें फॉलो कर पाएंगे। और ये तरीका सही में काम करता है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमें हमारे पास टाइम होता है लेकिन फिर भी हम वो काम नहीं कर पाते क्योंकि हमें आ, काम देख के ही डर लग जाता है। Number three, always set timer for the task you hate to do. कई बार ऐसा होता है ना कि हमें कोई चीज़ बिल्कुल ही करना पसंद नहीं होता, तो उस केस में अपने मन को तसल्ली देने के लिए पाँच मिनट दस मिनट जो भी आपके पास टाइम हो तो उतने का देर का टाइमर सेट कर लीजिए। फिर आपका ध्यान काम पे कम टाइमर पे ज़्यादा होगा और आपको पता भी नहीं चलेगा कि कब काम ख़त्म हो गया। क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना कि हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें काम, मतलब घर में बहुत तरह के काम होते हैं, कुछ अच्छे लगते हैं कुछ नहीं अच्छे लगते हैं, तो लेकिन करने तो सब पड़ते हैं।
और अगर हम छोड़ देते हैं वो काम जो हमें नहीं पसंद आते तो फिर घर गंदा होना शुरू हो जाता है, वो चीज़ गंदी होनी शुरू हो जाती है। जैसे किचन की शेल्फ़ वगैरह साफ़ करना पसंद नहीं है किसी को, तो अगर आप छोड़ देंगे तो गंदा होना शुरू हो जाएगा। तो बेटर है कि आप टाइमर सेट कर लीजिए और जितनी देर तक टाइमर चलता है आप काम करिए। Always do one thing at a time as multitasking is very bad for mental as well as physical health. ये तो आपने कई जगह देखा होगा या हम लोग खुद भी कई बार करते हैं कि हम एक साथ बहुत सारे काम करते हैं और बहुत सारे काम करने के चक्कर में कोई भी काम हमारा सही से नहीं हो पाता और घर में भी हम सुनते हैं कि तुम कोई भी काम सही से नहीं करती हो, जबकि हम पूरे दिन काम में लगे रहते हैं। तो बेटर है कि एक टाइम पे एक ही काम करिए, क्योंकि मल्टीटास्किंग बहुत ही ज़्यादा हमारी मेंटल हेल्थ के लिए नुकसानदेह है और अगर हमारी जो चीज़ मेंटल हेल्थ के लिए नुकसानदेह होता है वो धीरे-धीरे जाके हमारी बॉडी पे भी नुकसान करना शुरू कर देता है। तो बेटर है कि थोड़ा सा टाइम को मैनेज करना सीखिए और एक टाइम पे एक ही काम करने की कोशिश करिए। Start your day early and until you finish your daily chores don't use phone और वॉच टीवी। क्योंकि अगर आपको सारा काम सही से करना है तो अपना दिन की शुरुआत आपको जल्दी से करना होगा, मतलब जल्दी उठना होगा, जल्दी से काम निपटाने होंगे। और जब तक आपके डेली के काम ख़त्म नहीं हो जाते तब तक आप फ़ोन को मत टच करिए, क्योंकि एक बार आपने फ़ोन को टच किया तो फिर फ़ोन आपको छोड़ेगा नहीं, आप चिपक जाएंगे फ़ोन से। और टीवी मत देखिए, क्योंकि फ़ोन टीवी ये सब चीज़ें ऐसी है ना कि हमारा पूरा दिन ख़राब कर देती है, फिर हमें समझ में ही नहीं आता कि क्या हो रहा है, मैं तो पूरे दिन काम करती हूँ, काम ख़त्म ही नहीं होता। तो एक बार जो सुबह का सारा काम है वो ख़त्म कर लीजिए, उसके बाद आपके पास टाइम ही टाइम होगा, आप फ़ोन चलाएं, टीवी देखें या किसी से आपको बात करनी हो फ़ोन पे, जो करना चाहें वो कर सकते हैं। इससे आपका काम भी टाइम पे कंप्लीट होगा और आपको अपने लिए भी टाइम मिल जाएगा, आप फिर उस टाइम पे जो करना चाहें। और आपको ये नहीं फील होगा कि मैं पूरे दिन काम करती रहती हूँ और तो भी काम नहीं होता। आपको ये लगेगा कि मेरा काम कितनी जल्दी ख़त्म हो जाता है और मेरे लिए अपने लिए टाइम ही टाइम है। मैं अपना सुबह का काम जल्दी निपटाती हूँ, जिसकी वजह से मुझे अपनी हॉबी फॉलो करने के लिए मेरे पास प्रॉपर टाइम होता है। Keep your house simple and clutter free. It will save you a lot of time and it will give you mental peace and happiness. क्योंकि घर आपका जितना ज़्यादा सिंपल रहेगा, जितना ज़्यादा क्लटर फ्री रहेगा, उतना आपका टाइम बचेगा उसको मैनेज करने में, उसको मेंटेन करने में, उसको रीऑर्गेनाइज, उसको अरेंज करने में। और आपको देख के अच्छा लगेगा, आपको मन की शांति लगेगी। घर में आपको लगेगा फील एट होम वाली फीलिंग आएगी। नहीं तो घर में भी ऐसा लगता रहता है पता नहीं हम कहीं मार्केट में आ गए हैं, क्योंकि अगर पूरा घर हम एकदम भर भर के रखते हैं, बहुत ज़्यादा डेकोरेशन कर देते हैं, तो ओवर डेकोरेटेड होम को मैनेज करना, मेंटेन करना, उसमें बहुत टाइम चाहिए, बहुत एफर्ट चाहिए। तो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा है, तो घर को सिंपल रखिए, आसानी से मैनेज हो जाता है। और आपको ये भी नहीं लगता कि हाय मेरा घर गंदा लग रहा है, अब मैं क्या करूँ, ये सब सोचने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। लास्ट टिप है, spend some time with nature और the plants you have.
हम में से ज़्यादातर लोग इस चीज़ को ध्यान नहीं देते हैं और इस चीज़ को इग्नोर करते हैं कि सोचते हैं कि इसकी क्या वैल्यू है। लेकिन ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि थोड़ा सा टाइम आप नेचर के साथ, प्रकृति के साथ बिताएँ। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं है कि आप बाहर लॉन में जा सकें और गार्डन में जा सकें तो आपने जो प्लांट्स लगाए हैं गमले में, आप उन्हीं के साथ थोड़ा टाइम बिताएँ, क्योंकि अगर आप पौधों के पास रहते हैं तो आपका स्ट्रेस लेवल बहुत कम हो जाता है, जिससे कि आपको बहुत तरह की बीमारियों से बचने में हेल्प होती है।
आई आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी और आपको कौन सी tips अच्छी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।